नमशीकार दोस्तो आज मैं आपको ethical breeder या ethical का word का पूरा मतलब समझाऊंगा ये सीरिस होगी पांच ऐपिसोड में चार यहां पांच ऐपिसोड होंगे और इसमें आपको मैं बताऊंगा कि ethical breeder होते क्शे क्या मैं भी पूरा राजयसान सर्च कर रहा था तो एक नाम बड़ा जोरो शोरो से आ रहा था सभी की तरफ से मतलब लोग रेकुमेंट करें उस ब्रीडर के लिए वो थे हिमांशु व्यास जी हिमांशु व्यास क्या बहिया क्या है नमस्कार सभी दर्शकों को तो बहिया यह कितने सालों का सफर रहा जो आपने नाम बना है मैं दर्शकों को बदाना चाहता हूं कि मेरा नाम है दॉक्टर हिमांशु व्यास और मैं एक विट्नरी पोस्ट ग्रेजवेट हूं यहां पर प्रेक्टिस करता हूं दैपुर में साथ में ही ब्रीडिंग मेरा पैशन है अब यह होबी है अजा नामtone में All over India मैं अपने डॉक्स को शोहोज में पर्टिसिपेट करवाता हूं मैं अचाग ट्रीटमेंट में हेल्प करता हूं साथी दी में All over India यह कुछ ब्रीडर्स जो टच में है मेरे वो मेरे से ऑनलाइन और इस तरीके से टच में रहके उनका मैनेजमेंट, ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन के बारे मन को गाइड करता हूँ तुभीया ये आपका जो ब्रीडिंग का लाइफ स्पैन है, मतलब कब से स्टाट है तुसर्ट नाइन तक मैं अनिमल वेलफेर में था और मैंने अपनी एक संस्ता बना रखी ठी जैपूर में और वहां मैं स्नेक रेस्क्यू और क्रॉकडइल रेस्क्यू, व통 एनिमल रेस्क्यू और ऐनिमल क्रुएल्टी के अगेंस् काम करता था 2009 के बाद में जब मैंने स्टेट गॉवर्मेंट जॉइन किया एज विटनरी ओफिसर उसके बाद में वाइड लाइफ से थोड़ी दूरी होगी बाद में मैंने अपना जो सेकिंड लव है डॉग्स उसको एज पैशन केरी आउन किया और 2010 से मैं ब्रीडिंग कर रहा हूँ 2012 में मैंने अपना चैनल के अदर रजिस्टर किया जिसका परिफिक्स से इस्टैलियन की शुरूबर 2012 से करी कि लमस हम 10 साल हो गए हैं ब्रीडिग का लोगे दोस्तों 10 साल एक्सक्पिरियन्स और आप नीचे कमेंट कर सकते हो जो आपके इनका नंबर भी होगा जो आपकी serious problem है पैट की कोई भी पैट हो आप इनसे discuss कर सकते हो और इनकी जो breeding है किस की breeding आपकी इस टाइम पर सरभी हाल फिलाल अफ ब्रीट जो है दिफरेंट है हम लोग कोशिश करते हैं कि हम कुछ unusual breeds रखें शुरुआत हमने रशियन बार्जोई से करी जिसको हमने इंपोर्ट किया था रशिया से और उसको हमने dog of the year के लिए खिलाया और वो contender था उसमें he was number three dog in इंडिया लेटर ओन हमने एक फीमेल पर्चेस करी मॉस्को से और फिर उसे ब्रीड किया उसको यूज करने के बाद में हमने उसके पपी तैयार किये उनको भी शो किया इस तरीके से कार्वा चलता गया भी हम हाल फिलाल कुछ ब्रीड जैसे जैसे जामन शेपर्ट फॉक्स इंडियार, मिनेचर पिंचर, बॉक्सर और बीगल्स, विपिट्स, दक्षिंज, इंग्लिश पॉंटर्स ये ब्रीड्स हम अभी ब्रीड कर रहे हैं और इसमें हमें बहुत सक्सेस भी मिली है अमने कुछ विपिट्स और दक्षिंज हैं कंट्री के अंदर और खुशी की ब और नेक्स्ट जो लिटर है उसमें दो पपीज हमने स्वीडन में बीच हाउस कैनल और एक स्पेन में सेरीग्यो करके एक बंदा है उसको एक्सपोर्ट किया है और सारे ही तीनों डॉक्स जो हैं वो कैनल में गए हैं जो वहाँ पे शो के हिंदुस्तान का नाम उचा करेंग मतलब वहाँ पर जब वो शो करेगा तो उसमें ब्रीडर का नाम हमारे इंडिया का आएगा यह होती है ब्रीडिंग आईए पांच एपिसोड इनके नाम करते हैं दो दो दिन के गैबमेंट हम डाल देंगे कहते तो हम यह हैं कि डाल देंगे पर इस बार डालेंगे और हिमा एक्चली विपट जो ब्रीड है ये इंग्लिश ब्रीड है इंग्लैंड से इसका ओरिजन हुआ था अब तो ये वल्ड वाइड मिलती है अमेरिका में और कुछ कंट्रीज में इसको बहुत पसंद किया जाता है जहां पर अर्बन अरियाज है बिकाज ये फ्लैट में आराम से रह जाती है फ्लैट में रहने में इसको कोई परिशानी वाली बात नहीं है मेरे इजाब से इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है इसका डेवलपमेंट के बारे में आपको ये बताना चाहता हूं कि जो ग्रेहांड होते हैं उनसे डेवलप हुई है और greyhound जो breed है उसको कुछ terriers के साथ में mix करके छोटी breed का development हुआ था industrial revolution के time पे basically ये था कि कुछ लोग जो करते थे अपना batting करते थे आप कह सकते हैं कि racing के अंदर तो greyhounds थोड़े बड़े होते थे और उनको betting लगाने के लिए उनको land area बहुत बड़ा चाहिए racing के लिए तो उन्होंने इस छोटी breed को develop किया ये rabbit hunting में भी बहुत अच्छा काम करता है और इसको England की Queens ने promote किया लेटर ओन क्योंकि ये थोड़े क्यूट लगते हैं greyhounds थोड़े से बड़े होते हैं उतने क्यूट नहीं होते और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि ये बहुत ही अच्छी breed है इसकी outline बहुत सुपर्ब होती है मेरी left side में जो dog बैठा है उसका नाम है international champion Indian grand champion चंचान जी माइंड ब्लोइंग चंचेकर क्रिशनस्वामी जी की breeding का डॉग है यह और यह उनका सबसे successful litter है और यह मेरे parent stock बनाया है इसको सायर की तरह यूज किया है जो भी मेरे पास stock है उसमें left hand right hand side में जो female आपको दिख रही है यह एक फीमेल है चंचेकर जी क्रिशनस्वामी के पास में मंगोलिया उसको उन्होंने अब्रॉड भेज़के यरोप में एक बार्ने स्मोर कैनल का डॉग है बार्ने स्मोर चेज देश उससे ब्रीड किया था और उसके अंदर वह लीनिएज यह कैरी करती है तू लाइन ब्रीड इस डॉग मैंने यह फीमेल पचेस करी चैनई से अगर डॉग शो एंथूजियास्ट है और विनिंग लेना चाहता है तो मैं आपको बताओं कि मेरे इस डॉग ने अफगान हाउंस को भी हराया है और मेरे ही कुछ बार्जो इसको भी हराया है और ग्रैंड चैंपियन बना है और अब तक इसके पास में करीबन 20 से जादा ल बहुत आराम से चोटी जगे में भी रह जाता है हाँ थोड़ा एक्सरसाइज चाहिए होता है सो दे रिक्वाइर लिटल बिट अफ एक्सरसाइज बिकॉस दे आर हाउंस इसके लावा यह बहुत ही शान्त और काम और क्वाइट डॉग्स हैं आराम से आपके गर में दूसर हैं मुझे बहुत पसंद हैं और मैं चाहता हूं कि इनको प्रमोट करूँ जादा से जादा यह डॉग्स लोगों के गर में हो क्योंकि आजकल जो अर्बन एट्मोस्फियर है उसमें बहुत अच्छे सेट होते हैं बात करें शूज की यह कौन से ग्रूप में आते हैं यह ब इंडियन ग्रेहांज और जो इंडियन इसका इंडिया में जो केसी इस्टम में उसमें 11 ग्रूप बना हुआ है अगर वह इंटरनेक्शनली एक्सेप्टेंस में आ गए तो इनके कंपिटिशन में और भी डॉग्स हैं जैसे आईरिश वुल्फ हांज हैं और इंडियन सभी जो वह सारी इसके अंदर आती तो और कोई प्राव़लम् मेजर प्रावल्म जो इस ब्रीड मेशन में इस ब्रीड की अंदर जो मेजर प्रावलम मुझे लगी यह है और आप इसको एथिकली और डी इस ब्रीड नहीं करेंगे तो आपको इस सांसे जदा होता है बाकि इसके अलावा ना तो इसमें चाहिता है और कोई दिकत है ग्रूमिंग की भी दिकत नहीं है मेंटेनेंस की भी दिकत नहीं है और आपको मैं बता हूं कि यह सिर्फ 100 ग्राम्स of dry food जैसे मौर्निंग और 100 ग्राम्स ड्राइफूद अगर आप इवनिंग में देते हैं और एक्सराइज देते हैं 15-20 मिनिट्स रॉनिंग देते हैं फ्री रॉनिंग या फिर आप आराउंड 4-5 किलोमेटर अगर इसको वॉक देते हैं तो तो यह वेल सफिशेंट फॉर दिस ब्रीड इसके लवा कोई दिक्कत नहीं है अकेले में अगर हमने यह डॉग रखा हो अपने रूम में मैं सिंगल पेरेंट हूँ तो यह डॉग मेरे जाने से अकेले में रह सकता है सर वो तो एक प्रॉब्लम है जो की बहेवरल इशू है जिसको हम बोलते हैं सेपरेशन एंग्जाइ लेकिन जब मैं आज आता हूँ वापिस देन मेक दें फ्री और फिर वो मेरे साथ गर के अंदर पूरे गर में गुमते हैं और गर में रहते हैं तो ऐसा इशू मेरे साथ तो नहीं आए यह प्रॉब्लम्स हैं बहेवरल इशू हैं इस पे हम कोई फर्दर एक टॉपिक और ल तो उसको ज्यादा ब्रीट के बारे में पता होता है बिहेवियर इसका बिलकुल अच्छा है और बाकी शौट तो आपने देख लिए पतले रहते हैं ग्रे होन का चोटा सा रूप है और ज्यादा मसल मसल वाले डॉग है ज्यादा फैटी तो होते नहीं बिया यह इन में देने के लिए यह वीडियो अच्छी लगी हो आपको अगर अच्छी लगी है आप कोई भी कोश्चन हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं या हमांशु भी यह का नंबर है तो आप इनको कॉल भी कर सकते हैं थैंक यू दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स झाल झाल झाल